आज की इस वीडियो में हम देखेंगे मंत्रा का जो बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट डिवाइस है इसका RD Service कैसे रिन्यूअल कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, पूरा प्रोसेस दिखाने वाला हूं किस तरीके से आप इसका जो RD Service है रिन्यूअल कर सकते हैं और वो भी अपने मोबाइल फ़ोन से। तो चलिए वीडियो को देखते हैं। तो सिंपली अगर मैं ओपन करूं mantra RD Service app को और यहाँ पे कैप्चर टेस्ट के ऊपर क्लिक करूं तो यहाँ पे प्लीज़ वेट डिवाइस रेडी दिखा रहा है और यहाँ पे क्लिक करेंगे ना तो आपके सामने एक एरर आ जाएगा और यहाँ पे दिखाई देगा आपका जो बायोमेट्रिक डिवाइस का RD Service है एक्सपायर हो चुका है, आपको रिन्यूअल करना है, उसके बाद ही आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं रिन्यूअल करने का प्रोसेस। सिंपली क्रोम ब्राउजर अपने फ़ोन से ओपन कर लेंगे, इस वेबसाइट के ऊपर आना है, इसका जो लिंक है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। एंड यहाँ पे RD Service सिलेक्ट कर लेंगे पेमेंट ऑप्शन पर। RD Service सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे पेमेंट आईडी दिखाई देगा और नीचे की तरफ कंपनी नेम में अपना नाम डाल देंगे, या फिर अगर आपका कंपनी कोई दुकान का नाम है या फिर जो भी आपका कंपनी रजिस्टर है डाल देंगे। मोबाइल नंबर डाल देंगे, ईमेल आईडी डाल देंगे, कॉन्टैक्ट पर्सन में आपका नाम डाल देंगे। अगर जीएसटी नंबर है तो जीएसटी नंबर डाल देंगे, नहीं तो छोड़ सकते हैं। एप्लीकेशन नेम पर आपका नाम डाल देंगे और यहाँ पे सीरियल नंबर, तो चलिए मैं पूरा डाल देता हूँ, उसके बाद सीरियल नंबर पर आके आपको दिखाता हूँ आगे का प्रोसेस। सीरियल नंबर बेसिकली दो तरीके से कर सकते हैं, ऐड पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आपका सीरियल नंबर जो पीछे की तरफ है मैनुअली देख के डाल सकते हैं, या फिर RD Service में भी आपको दिख जाएगा आपका सीरियल नंबर, नहीं तो यहाँ पे सिंपली आप डिटेक्ट एसआर नंबर पर क्लिक करेंगे। बट इसके लिए आपके बायोमेट्रिक डिवाइस के साथ मोबाइल कनेक्ट रहना जरूरी है। तो यहाँ पे सर्विस अनअवेलेबल दिखाई दे रहा है, तो चलिए यहाँ पे हम डाल देते हैं M F S hundred open R D service application to connect this device. तो चलिए यहाँ पे मैं सीरियल नंबर देख के डाल देता हूँ फाइव जीरो एंड डाल के सिंपली ऐड पर क्लिक कर देंगे एंड ओके पर क्लिक करेंगे। ओके पर क्लिक करने के बाद फिर से क्लोज करेंगे एंड यहाँ पे आपका जो सीरियल नंबर है टिक मार्क आ जाएगा, ग्रीन कलर का टिक मार्क। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं for one year R D subscription hundred rupees and for one year RD service plus warranty के लिए टू फिफ्टी है। तो मुझे वारंटी नहीं चाहिए, सिंपली RD सब्सक्रिप्शन सिलेक्ट कर लेंगे। एंड यहाँ पे देख सकते हैं हंड्रेड रुपीज़ और यहाँ पे एटीन परसेंट जीएसटी टोटल मिला के हंड्रेड एटीन रुपीज़, मतलब एक सौ अठारह रुपये आपको पेमेंट करना है। स्टेट सेलेक्ट करना है, तो चलिए मैं स्टेट यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ एंड सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद सिटी आपका सेलेक्ट करना है, सिटी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड पोस्टल एड्रेस पूछा जा रहा है, तो चलिए मैं यहाँ पे पोस्टल एड्रेस डाल देता हूँ एंड पे फॉर यहाँ पे देख सकते हैं RD service, pay for RD service और पिन कोड डाल देंगे और पे नाउ पर क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं जल्दी से एड्रेस डाल देता हूँ। सो यहाँ पे मैंने डिटेल्स डाल दिया, सिंपली पे नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे एंड एक्सेप्ट पर क्लिक कर देंगे एंड आपके सामने फाइनली आ जाएगा record inserted successfully, your transaction ID दिखाई देगा। Please wait while redirect to payment gateway, payment gateway पर ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट हो जाएगा, थोड़ा सा वेट करेंगे एंड यहाँ पे हमारे सामने पेमेंट गेटवे आ जाएगा। तो थोड़ा सा इंटरनेट का इशू चल रहा है इसलिए स्लो है, तो यहाँ पे वेट करेंगे एंड यहाँ पे हमें एक सौ अठारह रुपये पेमेंट कर देना है। सो, यहाँ पे मैं सिंपली यूपीआई सेलेक्ट करके पेमेंट कर देता हूँ और फाइनली आप देख सकते हैं पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है और हमारा जो आरडी सब्सक्रिप्शन है 2024 साल तक रेनुअल हो चुका है। यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी देख पाएंगे, अमाउंट देख पाएंगे, स्टेटस सक्सेस है और जो रिसिप्ट कॉपी है डाउनलोड रिसिप्ट के ऊपर क्लिक करेंगे और आपका जो रिसिप्ट कॉपी है डाउनलोड हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं तो इसको डाउनलोड करके रख सकते हैं। अब चलिए देखते हैं हमारा जो कैप्चर टेस्ट है अब होता है कि नहीं होता है। सिंपली कैप्चर टेस्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, ओके कनेक्ट हो चुका है, ओके के ऊपर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे कैप्चर टेस्ट के ऊपर क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं रजिस्टरिंग फॉर डिवाइस, यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेना है और आप देख सकते हैं यहाँ पे रेड कलर का लाइट आ चुका है, मतलब हमारा जो डिवाइस है सक्सेसफुली रेनुअल हो चुका है। तो आपको दिखा दिया पूरा प्रोसेस जो मंत्रा का बायोमेट्रिक डिवाइस है इसको कैसे आप रेनुअल कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।